Guys welcome back to my channel और आज के व्लॉग में हम आए हैं सर्किट हाउस।
ये गढ़ी कैंट में लोकेटेड है, राजभवन में सिचुएटेड है और ये हर साल राजभवन में लगता है, जहाँ पे Uttarakhand का कल्चर डिस्प्ले किया जाता है और बहुत दूर दूर से लोग अपने फ्लावर्स का डिस्प्ले, मशरूम्स का डिस्प्ले, हैंडीक्राफ्ट का डिस्प्ले करने यहाँ आते हैं। यहाँ का जो खाने का स्टॉल है वहाँ पे भी मड़वे के आटे के मोमोज़ बने होते हैं। यहाँ पे बहुत टाइप के फ्लावर्स होते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर्स, tulips वगैरह सब आपको यहाँ देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ के स्टॉल में ऑल ओवर इंडिया से इतने अच्छे अच्छी एंटीक चीज़ें होती हैं और यहाँ पे इतने ज़्यादा टाइप्स के फ्लावर हैं और इतने खूबसूरत स्टॉल लगते हैं। इवन यहाँ पे हनी का स्टॉल लगता है और यहाँ पे बहुत ही सुंदर सुंदर फ्लावर्स हैं, ये सब आप देख ही सकते हैं। ट्यूलिप के भी आप प्लांट यहाँ से ख़रीद सकते हैं। और राजभवन के बीच में डाक खाना है जिसकी भी बहुत सुंदर वो डेकोरेशन हो रखी होती है फ्लावर से और एंटीक स्टैम्प्स का डिस्प्ले किया होता है। मैं तो यहाँ हर साल अपनी मम्मी के साथ आती हूँ, लेकिन इस साल मेरी मौसी और दीदी की लड़की और मामी भी मेरे संग थे। और यहाँ पे बहुत ही सुंदर, यहाँ की सुंदरता देखते ही नहीं बनती है। ये अभी आज फ्राइडे, आज सैटरडे, संडे, इन तीन दिनों में यानी कि वन मार्च, टू मार्च और थ्री मार्च को है। ये तीन दिन का हर साल लगता है। लास्ट ईयर मुझे याद है जब मैं गई थी तो यहाँ गर्मियाँ थी और मैंने फ़्रॉक पहना हुआ था। मेरी दीदी की बेटी बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रही थी, वो इधर उधर दौड़ रही थी। इसका नाम आर्या है। इसको आपने मेरे सुंदरकांड वाले व्लॉग में भी देखा होगा। ये बहुत एनर्जेटिक है और बहुत अच्छा डांस करती है। तो ये इधर से उधर दौड़ रही थी और हमको सही में इसको कंट्रोल करने में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी। ये बिल्कुल कहना नहीं मान रही थी। इसने इतने सारे बलून्स ख़रीदे, इवन वहाँ पे जितने पुलिस वाले थे उनका भी इन्होंने, इसने बहुत एंटरटेनमेंट किया। राजभवन में बहुत ही सुंदर tulips और भी काफ़ी अलग अलग वैरायटी के फ्लावर्स थे और tulips में भी इतने सारे कलर थे कि लोग क्या दिल्ली घूमते हैं, आप ये सब कुछ अपने देहरादून में ही इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ बॉन्जाई का पूरा एक गार्डन बना रखा था जिसके अंदर बहुत सुंदर सुंदर बॉन्जाई थी। बॉन्जाई गार्डन भी जो है ये भी पूरा डिस्प्ले के लिए है। यहाँ अलग अलग तरह के प्लांट्स का बॉन्जाई बनाया हुआ है जो बहुत ही सुंदर है और यहाँ का मतलब मस्ट विज़िट है। अगर आप देहरादून में हैं तो आपको यहाँ ज़रूर जाना चाहिए क्योंकि ये राजभवन सिर्फ इन तीन दिनों के लिए ही खुलता है और यहाँ पे Uttarakhand का बहुत कल्चर दिखाया जाता है इंटेंसली और जो यहाँ का flora दिखाया जाता है, जो प्लांट्स दिखाए जाते हैं वो भी मतलब ऑल ओवर इंडिया या ऑल ओवर वर्ल्ड कहूँ उसमें सबसे बेस्ट होते हैं। और यहाँ पे बहुत सारे सेल्फी पॉइंट भी थे जहाँ पे लोग काफ़ी सेल्फी क्लिक कर रहे थे, बैक पाइपर आए हुए थे और इवन यहाँ पे पंत नगर के प्रोफेसर्स आए हुए थे जो बता रहे थे कि कैसे मधुमक्खी पालन किया जाता है, कैसे बाकी चीज़ें करी जाती हैं। यहाँ पे बहुत सुंदर बुकेज़ का डिस्प्ले था और इवन जयमालाओं का डिस्प्ले था। यहाँ अलग अलग प्रकार के फ्लावर प्लांट्स का डिस्प्ले था, फ्लावर्स का डिस्प्ले था। हर एक जगह इतनी खूबसूरत थी कि हर एक कोने में लोग फ़ोटोज़ क्लिक करवा रहे थे। सब लोग बहुत खुश थे और सब लोग, मैं एक भी कोई ऐसा जन नहीं था, सब डिजिटल कैमराज अपने कैमराज निकाल के पिक्चर क्लिक कर रहे थे। अगर आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा तो आप मेरे बाकी व्लॉग्स भी मेरे चैनल में चेकआउट कर सकते हैं। And if you like my channel do subscribe it, leave a comment, मुझे ज़रूर बताएं आपको मेरा व्लॉग कैसा लगा। टूडल्स।